मेरा चानल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब की रेड बरन दबाए बाद में आपको एक घंटी मिलेगी उस घंटी को दबाए ताकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेगे वेल्कम बैक टो माई चानल सिहास लाइजसन तो दौस्तों आज में रिविउ करने वाली पूठ बहुती प्यूटीफुल लहेंगे का जिसी कि आप यहां पीक में देख सकते हो यह लहेंगा मैंने फ्लिफ करते मंगाया है पर दोस्तों आप पीक में जो लहेंगा देख रहे हो तो यह इसका dupe है यह इसकी copy है यह exactly ऐसा नहीं है क्योंकि यह peak में जो दिखाई दे रहा है वो शाय सब्वेस अच्छी या फिर बहुत ही एकस्पिसिव साइक का लहेंगा है यह वैसा तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि इसकी cost है वो है thousand या 1100 है तो उस हिसाब से यह लहेंगा है यह इस लहेंगे का dupe है यानि इसकी copy है यह वाला exact ऐसा नहीं है तो चलिए देखते हैं कि यह लहेंगा कैसा है तो दोस्तों मुझे flip card से जब packet आया तो मुझे रहा ने गया और मैंने उसके open कर दिया था तो मैंने इसको open कर दिया है आप देख सकते हो मुझे three parts में यह लहेंगा मेला है तो उसमें से पहला है यह दुपट्टा दूसरा है यह इसकी top अनि छोली और थर्ड पाट है लहेंगा और इसका जो लहेंगा है चलिए पहले लहेंगा ही देख लेते हैं इसका जो लहेंगा है वो stitch है stitch यानि आपको यह पहल अनि पहलाना नहीं है तो कुछ इस तरह से इसका आपको stitch किया हुआ मिलेगा तो इस पूरे लहेंगे पर आपको दिखेंगी पूरे लहेंगे पर इम्डॉडेरी दी गई है golden इंब्रॉडेरी दी गई है और यह green कलर का है green कलर का रहेंगा है यानि महिंदी green कलर उससे तार क लहेंगा है बहुती beautiful color है इसका और इस पर यह आप देख सकते हैं golden color का embroidery work किया गया है पूरे लहेंगे पर और इसके bottom पर हम देख सकते हैं कि एसा थोड़ा थीक अब देखते हैं इसका टॉप एन इसकी चोली तो आपको इसके चोले आपको सिलानी पड़ेगी, ये अंस्टिच है, कुछ मुझे इसे दो पार्ट मिलेगे इसके साथ, आप देख से ओ, ऐसे, तो आपको इसको अपनी हिसाब से आप सिला सकते हो, इसके नेक पर भी बहुत अच्छे से गोल्डन का एंब्रोडरी वर्क दिया गया है, और ये फैब्रिक मशीन वर्क है और पूरे ब्लाउस पर आपके वर्क आएगा, लेहंगे पर भी वर्क आएगा, आपके ब्लाउस पर भी वर्क आएगा, तो ये दो पीस उन्हों ने दिए हैं, और आप अपनी हिसाब से इसको टीश करा सकते हैं, तो काफी अच्छा है इस आप अपनी साब से स्प्रियूज भी सिला सकती हो तो यह होगी उसकी छोडी अब देखते हैं दुपट्टा इन दोनों में से मुझे सबसे अच्छा लगा है तो वो लगा है इसका दुपट्टा दुपट्टा उन्हेने काफे को सुरूद दिया है और उसकी बज़े से इस लहेंगी की शान बढ़ती है तो दुपट्टा उन्हेने दिया है वो नेट का दिया है तो चलिए मैं आपको इस ओपर करके देखाती हूँ तो आप देख सकती हो तो उन्हेने गोर्डन कलर का है गोर्डन कलर का दिया गया है और नेट का और उसके बादर पर works दिया गया है जुतना लम बाद होता है इसना अच्छा दिखता है तो मुझे दुपटा काफी पतन आया और काफी अच्छी से कॉम्प्लिमेंट करता है उस लहेंगी को दिख सकते हो आप सिंपल है पर काफी अच्छा लगता है जब हम इस दुपटे को इस लहेंगी के साथ कीमा करते है तो कवर आल मुझे यह लहेंगा बहुत अच्छा लगा और यह लहेंगा खास करकी उन लट्यों को बहुत अच्छा लगा जो टीनेजर है या फिर उस वेडिंग गैस्ट या फिर उसकुछ दुखार की जो सहलिया है उन पर यह लेंगा अच्छा लेगा, आप जा रहे हो तभी भी एच्छा लेगा, हाँ दुलहन के लिए उतना खास नहीं लेगा, क्योंकि दुलहन के लिए थोड़ा ज्यादा हेवी होता है, तो उस हिसाब से तो नहीं है, यह बाइडल में लेगा तो में नहीं कहूंगी, पर क्योंकि उस हिसाब से यह काफी पसंद आया, और इसका दुपट्टा भी बहुत पुपसूरत है, और इसकी जो कीमत है, वह है 1188 है, तो उस हिसाब से, यह 1100 की हिसाब से, तो यह काफी अच्छा है, हाला कि जो हम पिक में दिया है, वैसा तो नहीं है, वो यह वाला उसका ड्यूप है, उसकी काफी है, तो उस हिसाब से यह लेंगा है, तो उस हिसाब से मुझे यह काफी पसंद आया, I hope आपको भी यह पसंद आया होगा, अगर आप इसको खरीदने के बारे में सोच रहे हैं, तो आप इस अगर आज का इस लेहेंगे का रिवीू, I hope आपको यह पसंद आया होगा, अगर आपको यह रिवी पसंद आया हो, तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप मेरे चानल पर नहीं हो तो मेरे चानल को सस्क्राइब कीजिए, मैं ऐसे ही बूती सारी इस ले ताकि मेरे जोबी नए वीडियो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सकें, तो दोस्तों, finally, thank you so much for watching.